हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्पार्कल एजुकेशन। आज की क्लास में हम 1101 से क्वेश्चन स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन हैं सारे के सारे हम कवर करने वाले हैं। हमने पर डे का टारगेट 100 क्वेश्चन का रखा है और Static GK के अंदर 2000 क्वेश्चन हमें कंप्लीट करने ही करने हैं, ठीक है। ओके, इसमें क्वेश्चन है आपका, विश्व में बास्केटबॉल को प्रशासित करने वाला अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नाम क्या है? तो आपका हो जाएगा एफ आई वी ए, फीबा, ठीक है। यही क्या करता है, जितने भी अंतर्राष्ट्रीय बास्केट प्रतियोगिता होती हैं सबको ये हैंडल करता है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसमें अगला क्वेश्चन है आपका, knock out and knock down किस खेल से जुड़े हुए हैं? ठीक है, ये दो हैं, वो किस खेल से जुड़े हुए हैं सभी को पता है, मुक्केबाजी से जुड़े हुए हैं। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उस क्रिकेटर का नाम बताओ जो कि आईपीएल फॉर्मेट में 5000 रन बनाने वाला पहला बल्लेबाज बना था। तो कौन है आपका? सुरेश रैना हो जाएगा, ठीक है। Option number C right answer होगा, ठीक है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी महासंघ की जो स्थापना की गई थी वह किस वर्ष की गई थी? ठीक है, डायरेक्ट स्थापना पूछ लेता है, सन बहुत जरूरी है आपको याद रखने हैं। तो सन 2004 में अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी महासंघ की स्थापना की गई थी। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसमें अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी हॉकी से संबंधित नहीं है? हॉकी से संबंधित नहीं है, चार ऑप्शन दिए हैं, तीन हॉकी से संबंधित हैं और एक हॉकी से संबंधित नहीं है। बात करें एस वी सुनील की, जे हॉकी से संबंध रखता है। सरदार सिंह की, जे हॉकी से संबंध रखता है। पी ए राफेल, ये भी हॉकी से संबंध रखता है। लेकिन हरमनप्रीत, आपकी हरमनप्रीत कौर है, ये हॉकी से संबंध नहीं रखती है। तो राइट आंसर यही हो जाएगा। ये किससे संबंधित रखती हैं? आपकी क्रिकेट से संबंधित रखती हैं, ठीक है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। आपका option number A right answer हो जाएगा, ठीक है।
इसमें अगला क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन एक टूर्नामेंट नहीं है? एक क्रिकेट का टूर्नामेंट नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपको क्वेश्चन पूछता है नहीं वाला पूछता है, नहीं वाले में क्या होता है, तीन सही होते हैं और एक गलत होता है। इंडियन प्रीमियर लीग क्या ये क्रिकेट टूर्नामेंट है? बिल्कुल है। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी ये भी है, विजय हजारे ट्रॉफी ये भी है, लेकिन इंडियन सुपर लीग आपका क्रिकेट टूर्नामेंट नहीं है, तो क्या है? फुटबॉल लीग है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नहीं वाला पूछा है तो ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। पान सिंह तोमर जो कि सात बार के राष्ट्रीय विजेता थे, उनका संबंध किस खेल से है? तो उनका जो संबंध है आपका हो जाएगा लंबी बाधा दौड़ से, ठीक है। ये क्या थे? सात बार राष्ट्रीय विजेता भी रह चुके थे। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। किस वर्ष भारतीय क्रिकेट टीम ने दूसरी बार पुरुष एक दिवसीय विश्व कप की विजेता बनी थी? ये पूछ रहा है डायरेक्ट, जो आपका विश्व कप जीता था हमारे भारत ने सेकंड बार कब जीता था? 2011 को जीता था। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। पहली बार कब जीता था? उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक है, और 2011 में जीता था दूसरी बार। दो बार इन्होंने विश्व कप जीता था। उन्नीस सौ तिरासी की बात करें, उस समय जो कप्तान थे वो कौन से? कपिल देव थे, कपिल देव। और 2011 के अंदर आपके हो जाएँगे महेंद्र सिंह धोनी, महेंद्र सिंह धोनी। किसको हराया था 2011 के अंदर विश्व कप जीता था? तो आपको हराया था श्रीलंका को। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, श्रीलंका को हराकर, ठीक है। उप विजेता श्रीलंका थी, विजेता हमारा भारत था। अब तक दो बार विश्व चैंपियन हमारा भारत रह चुका है, ठीक है। कितनी बार उप विजेता रहा? उप विजेता तो चार बार रहा, ठीक है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, हमारा भारत चार बार उप विजेता रह चुका है, ठीक है, विश्व कप से। ओके, 1108 का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगर बात करें कब कब उपविजेता रहा, ठीक है, तो क्वेश्चन पूछ लेता है उन्नीस सौ सतासी में, छियानवे में, पंद्रह में, उन्नीस में रहा, ठीक है। दोबारा से सुनो, सतासी, छियानवे, पंद्रह, उन्नीस, सतासी, छियानवे, पंद्रह, उन्नीस। देखो सतासी, छियानवे, पंद्रह, उन्नीस, चार बार उपविजेता भी रह चुका है। ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, ओके। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखने वाले हैं, किस खेल को नियंत्रित करने वाले विश्व निकाय ने ट्रिपल्स नामक एक नए खेल का प्रारूप को पेश किया है? तो उसका नाम क्या है? उसका नाम हो जाएगा प्यारो बैडमिंटन। तो option number C right answer होगा। ठीक है, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विकेट कीपर का जो हेलमेट मैदान में रखा हुआ होता है और बल्लेबाज द्वारा मारी गई बॉल हेलमेट से टकरा जाती है, तो इस घटना में बल्लेबाजी टीम को कितने पेनल्टी रन दिए जाते हैं? तो कितने दिए जाते हैं? पाँच रन की पेनल्टी दी जाती है। तो option number D right answer होगा। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा खेल एक बेलोड्रम में खेला जाता है? बेलोड्रम, तो बेलोड्रम में कौन सा खेल खेला जाता है? रेसलिंग का खेल खेला जाता है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी टेस्ट मैच के पहले ही सत्र में शतक लगाने वाला भारत का पहला क्रिकेटर निम्न में से कौन है? तो कौन हो जाएगा? शिखर धवन हो जाएगा। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, राफेल नडाल दुनिया के शीर्ष पुरुष टेनिस खिलाड़ियों में से एक हैं जो कि यूरोप देश से आते हैं। तो कौन सा देश है? स्पेन देश से ये संबंधित रखते हैं। जो आपके टेनिस होता है, टेनिस टूर्नामेंट होता है, इसमें चार टाइप के होते हैं। ठीक है, कौन कौन से? ऑस्ट्रेलियन ओपन हो गया, ऑस्ट्रेलियन ओपन हो गया, ठीक है, अमेरिकन ओपन हो गया, ओके, विंबलडन ओपन हो गया, विंबलडन ओपन हो गया, और चौथा है आपका फ्रांस ओपन हो गया। ये चार टाइप के क्या है, टेनिस टूर्नामेंट होते हैं। ठीक है, सबसे पुराना पूछे तो आपका विंबलडन हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किस खेल के साथ जेब शब्द जुड़ा है? जैब शब्द जुड़ा हुआ है। तो आपकी बॉक्सिंग शब्द के साथ, बॉक्सिंग खेल के साथ जैब शब्द जुड़ा हुआ है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किस खेल के साथ बिब शब्द जुड़ा हुआ है? शब्द संख्याओं के साथ मुद्रित सीट को भी संदर्भित करता है। तो वो कौन सा खेल है? तो आपका खेल हो जाएगा हॉकी, फुटबॉल, लॉन टेनिस या दौड़। तो क्या हो जाएगा आपका? दौड़ हो जाएगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका डी। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किस खेल के साथ टम्बल टर्न शब्द जुड़ा हुआ है? जो आपका कौन सा शब्द? टम्बल टर्न शब्द जुड़ा हुआ है। तैरना यानी स्विमिंग के साथ जुड़ा हुआ है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किस खेल के साथ ट्विडल शब्द जुड़ा हुआ है? ट्विडल। जो आपका ट्विडल शब्द जुड़ा हुआ है वो टेबल टेनिस के खेल के साथ जुड़ा हुआ है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, एड्रेस शब्द निम्नलिखित में से किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है? तो वह कौन सा खेल है? वो हो जाएगा आपका गोल्फ खेल। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नॉर्मल क्वेश्चन है, आप लोग कर सकते हैं। ओके, जैमिंग शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो आपका हो जाएगा लॉन टेनिस खेल के साथ ये संबंध रखता है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। किसने इतिहास रचा और पेरिस में 2003 विश्व एथलेटिक्स चैंपियन में पहली भारतीय पदक विजेता बनी थी, जब उन्होंने महिलाओं की लंबी कूद 6.7 मीटर में कांस्य पदक जीता था? तो वो कौन थी आपकी? अंजू बॉबी जॉर्ज थी। सभी को पता है, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इन्होंने ही महिलाओं की लंबी कूद में कांस्य पदक जीता था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, उन्नीस सौ उन्यासी में क्रिकेट विश्व कप हुआ था, किसके द्वारा जीता गया था? तो सभी को पता है वेस्ट इंडीज के द्वारा जीता गया था। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो कौन उपविजेता थे? मैंने बताया था अपना भारत था उन्नीस सौ उन्यासी के अंदर में। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। ओके, हमारा भारत उन्नीस में नहीं, उन्नीस सौ सतासी में था, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी के अंदर, उन्नीस सौ छियानवे के अंदर, ठीक है 2015 के अंदर, देखो बताया हुआ है सारी चीजें, ठीक है। ग्यारह सौ बाईसवां क्वेश्चन आपका, डर्बी ट्रॉफी निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित रखता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हॉर्स रेसिंग खेल से ये संबंधित रखता है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन एक प्रो कबड्डी टीम है? प्रो कबड्डी टीम आपको बतानी है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से प्रो कबड्डी टीम है आपकी मुंबई इंडियंस, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। सबसे अधिक बार मुंबई टीम से खिताब जीता है कब कब? 2013 में, 2015 में, 2017 में और 2019 में और 2020 के अंदर। कितनी बार? एक, दो, तीन, चार, पांच बार मुंबई टीम्स ने, मुंबई इंडियंस ने खिताब जीता है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। आई ए ए एफ पुरुष athlete of the award of the year award Usain Bolt के द्वारा कितनी बार जीता गया? तो आप बोलेंगे सर सिक्स बार जीता गया, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्रदीप कुमार बनर्जी, जिन्होंने लाइफ लाइन आपकी लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए E S P N A multi sports award जीता था, तो वह किससे संबंधित रखते थे, वह किस खेल से संबंधित रखते थे? तो सर आप बोलेंगे फुटबॉल खेल से संबंध रखते थे, तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर वी, ठीक है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सर, करण चंडोक का संबंध निम्न में से किस खेल के साथ है? तो आप बोलेंगे सर कार रेसलिंग के साथ इनका संबंध है, ठीक है, ओके। इसमें अगला क्वेश्चन है आपका, सीजर कप का संबंध किस खेल से है? सीजर कप, तो आप बोलेंगे सर सीजर कप का जो संबंध है वह फुटबॉल से है, तो राइट आंसर होगा option number B. C H S L में पूछा गया है, ठीक है, 2019 के अंदर, ठीक है। Static GK हर एग्जाम में बहुत सारी आती है, ओके।
किसने देहरादून उत्तराखंड के राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में आयरलैंड के विरुद्ध अपने ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में सबसे बड़े टी ट्वेंटी लक्ष्य को हासिल करके इतिहास रच दिया था? तो वो कौन सा देश था? तो वह देश था आपका अफगानिस्तान। तो ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेल जिसे एशियाड के नाम से भी जाना जाता है, पूरे एशिया के खिलाड़ियों के बीच प्रत्येक कितने वर्ष का आयोजित एक बहु खेल कार्यक्रम होता है? तो कितने वर्ष का होता है आपका सर? चार वर्ष का, का आपका टाइम पीरियड होता है, हर चार साल में ये होता है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर आपका, सुपर स्ट्रेट क्रिकेट के खेल का विश्लेषण करने के लिए एक नया मंच है जिसमें तीन मैट्रिक्स शामिल हैं, निम्न में से कौन सा उसमें से एक नहीं है? इसका आंसर सर आप बताएंगे कमेंट करके। ओके, तो इसमें से कौन एक नहीं है? उसका नाम है आपका सर स्कोर सूचकांक नहीं है। राइट आंसर होगा option number A. Luck index है, स्मार्ट स्ट्रेक्स है, फोरकास्टर है, ठीक है। तो इसमें से कौन सा नहीं है आपका सर? स्कोर सूचकांक नहीं है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर कितने साल में आयोजित होने वाले विशेषण आपका विशेष ओलंपिक समावेश की एक नई दुनिया बनाने वाले लोगों का एक वैश्विक आंदोलन है, जहां हर व्यक्ति को उनकी क्षमता या अवज्ञा की परवाह किए बिना स्वीकार किया जाता है और उनका स्वागत किया जाता है, ठीक है। कितने हर साल में? तो आप बोलेंगे सर हर दो साल के अंदर आपका उनका स्वागत किया जाता है। तो राइट आंसर होगा सर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ग्यारह सौ बत्तीसवां चेरी पिकिंग शब्द किस खेल में प्रयोग किया जाता है? तो किस में किया जाता है सर? बास्केटबॉल के अंदर किया जाता है। तो इसका आंसर होगा आपका सर ऑप्शन नंबर सी।
निम्न में से कौन एकमात्र भारतीय हैं जिसने स्नूकर और बिलियर्ड्स दोनों दोनों में एमेच्योर विश्व खिताब जीता था? ठीक है, दोनों ने एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं, इन्होंने खिताब जीता था, तो उनका नाम है आपका पंकज आडवाणी। तो ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर होगा सर ऑप्शन नंबर डी। इसमें अगला क्वेश्चन है आपका सर, डॉल्फिन किक शब्द किस खेल से संबंधित है? तो आप बोलेंगे सर इसका जो संबंध है वो तैराकी से है। ठीक है, डॉल्फिन आपका किक का संबंध किस खेल से है? तैराकी खेल से ये संबंध रखता है। ओके, प्रथम क्रिकेट, प्रथम श्रेणी क्रिकेट में छह लगातार छक्के मारने वाले पहला भारतीय खिलाड़ी कौन था? तो आप बोलेंगे सर रवि शास्त्री ने प्रथम श्रेणी में छह लगातार छक्के मारे थे। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसमें अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार भारत में खेलों में जो उत्कृष्टता को स्वीकार करने तथा पुरस्कृत करने के लिए हर वर्ष राष्ट्रीय खेल पुरस्कार प्रदान करती है, तो निम्न में से कौन इन पुरस्कारों में शामिल नहीं है? अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है बिल्कुल राष्ट्रीय खेल के क्षेत्र में, ध्यानचंद पुरस्कार दिया जाता है, द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है, लेकिन खेलो इंडिया पुरस्कार नहीं दिया जाता। इसको कौन देता है? इसको देता है केंद्र सरकार। तो option number B right answer होगा। ओके, ग्यारह सौ सैंतीसवां क्वेश्चन है, किस वर्ष स्वतंत्र भारत ने अपना पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीता था? तो हमारा जो भारत आजाद हुआ था उसके जस्ट एक साल बाद होता है 1948 में ही अपने भारत ने आपका स्वर्ण पदक जीता था। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। कौन सा ओलंपिक था सर? ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक। ठीक है, इसको भी आपको याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एक छोटे ग्रह का नाम निम्न में से किस महान व्यक्ति के नाम पर रखा था? सर आप बोलेंगे इसका जो राइट आंसर होगा विश्वनाथ आनंद के नाम पर एक छोटे ग्रह का नाम रखा था। इनको क्या बोलते थे? शतरंज के जादूगर, शतरंज के जादूगर भी बोलते थे। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है सर। ठीक है, ठीक है, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 2011 में विश्व कप विजेता भारतीय क्रिकेट टीम के कोच कौन थे? ठीक है, कोच पूछ रहा है, ना कि कप्तान। कप्तान पूछता तो महेंद्र सिंह धोनी हो जाते। तो कोच कौन थे? गे आपकी गैरी कर्स्टन। हमारी जो टीम थी, भारतीय क्रिकेट टीम, इनके जी कोच थे। ठीक है 2011 में विश्व कप हमारे देश ने जीता था। किसको हरा करके? आपके श्रीलंका को हरा करके। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स पूर्व में किस नाम से जानी जाती थी? तो इसका आपको सर क्वेश्चन का आंसर बताना है। इसका जो सही आंसर होगा सर, खेलो इंडिया स्कूल खेल को पहले इस नाम से जाना जाता था, वर्तमान में जाना जाता है खेलो इंडिया यूथ गेम्स। अगला क्वेश्चन है, किसका निर्माण उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे के राष्ट्रीय खेलों के लिए किया जाता है? तो किसका निर्माण किया गया था? श्री शिव छत्रपति खेल परिषद पुणे के अंदर इसका निर्माण उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन है सर, गौतम गंभीर ने 2003 में कौन सी जगह पर अपना एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू किया था? तो बोलेंगे सर ढाका के अंदर। ये ढाका पड़ता आपके बांग्लादेश के अंदर। ठीक है, और डेब्यू इन्होंने किया था ढाका के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर, सचिन तेंदुलकर ने अपना सौवां शतक किस स्टेडियम में लगाया था? तो आप बोलेंगे सर उस स्टेडियम का नाम है शेरे बांग्ला क्रिकेट स्टेडियम। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही राइट आंसर होगा। ओके, किसने स्वतंत्र भारत के पहले व्यक्तिगत ओलंपिक पदक विजेता थे? तो उनका नाम था आपका सर केडी यादव। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी कर्णम मल्लेश्वरी मत कर देना, क्योंकि इन्होंने ओलंपिक में सबसे पहले महिलाओं में क्या जीता था? आपका पदक जीता था। ठीक है, तब होता आपका कलम मलेश्वरी। ओके, ग्यारह सौ पैंतालीसवां क्वेश्चन है सर आपका, किस क्रिकेटर ने 16 वर्ष की उम्र में कराची में अपना टेस्ट डेब्यू किया था? तो वो कौन थे? आपको बताना है सर, सचिन तेंदुलकर थे। इन्होंने 16 वर्ष की उम्र में कराची में अपना टेस्ट डेब्यू किया था। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है।
ग्यारह सौ छियालीसवां क्वेश्चन आप लोग देखने वाले हैं। पहले संस्करण के अलावा नई दिल्ली ने एशियाई खेलों के, के कौन से संस्करण की भी मेजबानी की थी? अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछता एशियाई खेलों की जो सबसे पहला जो संस्करण हुआ था वह नई दिल्ली में होता है, और कौन से नंबर का संस्करण किया था नई दिल्ली ने दोबारा से, तो आप बोलेंगे सर नौवें नंबर का संस्करण भी किया था आपकी दिल्ली में ही। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। ग्यारह सौ छियासी आपका छियालीस का option number B right answer होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला का नाम बताइए। अभी बताया था कलम मलेश्वरी हो जाएगा। ओलंपिक में जो पदक जीतने वाली पहली महिला थी वो थी कलम मलेश्वरी। ये किससे संबंधित रखती हैं? भारोत्तोलक हैं ये, ठीक है, भारोत्तोलक। ये क्या होता है? वेट लिफ्टिंग होती है, ठीक है, वेट वगैरह उठाते हैं, ठीक है। मीराबाई चानू भी, भी क्या है? भारोत्तोलक हैं। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। निम्न में से कौन भारत में सर्वाधिक रेटिंग वाला नेत्रहीन शतरंज खिलाड़ी है? जो कि क्या है? नेत्रहीन है, बिना नेत्रों के है, ठीक है। तो उनका नाम है सर दर्पण ईरानी। ये क्या है? नेत्रहीन है, ठीक है। और के कौन सी खिलाड़ी हैं? शतरंज की खिलाड़ी हैं। इम्परफेक्ट किसकी आत्मकथा है? तो सर बोलेंगे आप जो इम्परफेक्ट आत्मकथा है वह राहुल द्रविड़ की है। किसकी है सर? राहुल द्रविड़ की नहीं, किसकी है? संजय मांजरेकर की है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सर आपका हो जाएगा डी, ठीक है, राहुल द्रविड़ की नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपका, मणिमेखली मणिमेखलई महाकाव्य निम्नलिखित में से किसकी कहानी का वर्णन करता है? तो किसकी कहानी का वर्णन करता है? कोवलन और माधवी की बेटी का वर्णन करता है। इन दोनों की कहानियों का ये वर्णन करता है। तो option number A right answer होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस वर्ष जेम्स मिल ने a history of British India नामक तीन तीन खंड कृति प्रकाशित की थी? किस सन के अंदर? तो आप बोलेंगे सर 1817 के अंदर आपकी a history of British India नामक की तीन तीन खंड की कृति की थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सर, रास सुंदरी देवी की आत्मकथा का नाम क्या है? ठीक है, इसकी जो आत्मकथा का नाम है सर वो हो जाएगा आपका आमार जीबोन, आमार जीबोन हो जाएगा आत्मकथा का नाम। ठीक है, अगला क्वेश्चन है I am no मसीहा अभिनेता की आत्मकथा कौन सी है? ठीक है, तो कौन कौन की है? ये सोनू सूद की है। तो ऑप्शन नंबर ए सही राइट आंसर होगा। ये क्या है? एक अभिनेता है और इनकी जो आत्मकथा है वह है आपकी I am no मसीहा, मैं मसीहा नहीं हूँ। कोरोना के टाइम पर इन्होंने ये आत्मकथा दी थी, ठीक है, लोगों की मदद करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक रस्किन बॉन्ड द्वारा नहीं लिखी गई थी? तो the room on the roof ये लिखी गई थी, द ब्लू अम्ब्रेला ये लिखी गई थी, रोड्स टू मसूरी ये लिखी गई थी, लेकिन मिडनाइट चिल्ड्रन पुस्तक नहीं लिखी गई थी। तो राइट आंसर होगा सर आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इसमें अगला क्वेश्चन है सर, एडोल्फ हिटलर की आत्मकथा मीन कैंप्स आपकी कैंप मूल रूप से निम्न में से किस भाषा में लिखी गई थी? तो आप बोलेंगे सर जापानी, अंग्रेजी, जर्मन, फ्रेंच। तो जर्मन में लिखी गई थी। इनकी जो आत्मकथा है वो जर्मन भाषा में लिखी गई थी। तो option number C right answer होगा। डॉलर बहू निम्नलिखित में से भारतीय लेखकों में से किसके द्वारा लिखी गई थी? जो आपकी डॉलर बहू वो लिखी गई थी सर सुधा मूर्ति के द्वारा। तो option number C right answer होगा। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपका, the test of my life निम्न में से किस खिले आपकी क्रिकेटर की आत्मकथा है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं सर, आपको बताना है कमेंट करके। ठीक है, ग्यारह सौ सत्तावन का कौन सा राइट आंसर होगा? ठीक है।
तो इसका जो राइट आंसर होगा युवराज सिंह। युवराज सिंह की ये क्या है? आत्मकथा है the test of my life. अगर हम बात करें महेंद्र सिंह धोनी की तो इस इनकी जो आत्मकथा क्या है? कैप्टन कूल। कैप्टन कूल होगी। अगर बात करें सचिन तेंदुलकर की तो इनकी जो आत्मकथा है playing it my way, playing it my way हो जाएगी, ठीक है, प्लेइंग it my वे हो जाएगी, ठीक है। ये किसकी आत्मकथा है आपकी? सचिन तेंदुलकर के। इसको भी आपको याद रखना है। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, युवराज सिंह, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सर आपका नीरज आपका नीरज सिंह चौधरी की आत्मकथा का नाम क्या है? इनकी जो आत्मकथा का नाम है the autobiography of an unknown Indian. तो ऑप्शन नंबर आपका सर ए सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। The God father of soul किसकी आत्मकथा है जो कि महान संगीतकारों में से एक हैं? तो किसकी आत्मकथा है आपकी the God father of soul? तो आप बोलेंगे सर जेम्स ब्राउन की ये क्या है? आत्मकथा है, the God father of soul हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास विक्रम सेठ ने लिखा था? विक्रम सेठ ने जो उपन्यास लिखा था उसका नाम है a suitable boy, a suitable boy हो जाएगा। Option number A right answer होगा। अगला क्वेश्चन है आपका सर, निम्नलिखित में से किसने the God of small things पुस्तक लिखी थी? तो आपका हो जाएगा सही आंसर अरुंधति रॉय ने जो पुस्तक लिखी थी, इसका नाम है the God of small things पुस्तक लिखी थी, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपका ग्यारह सौ बासठवां, Tess of the de over आपका ओवर विल्स के लेखक कौन हैं? तो कौन हो जाएंगे आपका थॉमस हार्डी इसके लेखक हो जाएंगे। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। Option number D right answer होगा।
अगला क्वेश्चन है, उत्कृष्ट अंग्रेज़ी उपन्यास the great great सभी किसके द्वारा लिखा गया है? तो आप बोलेंगे सर एफ़ स्कॉट फिटर गेरोल्ड के द्वारा इसको लिखा गया है। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, courage and commitment and autobiography किस भारतीय राजनेता के द्वारा लिखी गई थी? उनका नाम क्या था? राजनेता, तो वह राजनेता थे आपके मार्गरेट अल्वा। तो राइट आंसर होगा सर आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इसमें अगला क्वेश्चन है आपका सर ग्यारह सौ पैंसठवा, व्हाइट हाउस में रहते हुए निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक लिविंग हिस्ट्री लिखी थी? लिविंग जो हिस्ट्री लिखी थी उनका नाम है हिलेरी रोडम क्विल्टन। तो ऑप्शन नंबर बी सही राइट आंसर हो जाएगा। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। ठीक है, ग्यारह सौ छियासठवां क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास अक्षत गुप्ता द्वारा लिखा गया उपन्यास त्रयी की श्रृंखला में पहला है? तो इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। कोई बात नहीं, लाइटिंग प्रॉब्लम हो गई थी, मैंने सही कर दिया है। ठीक है, दोबारा से इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। ओके, प्लीज कोऑपरेट कीजिए। व्हाइट हाउस में रहते हुए निम्न में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक लिविंग हिस्ट्री लिखी थी? तो मैंने अभी बताया था हिलेरी रोडन आपकी रोडम क्विल्टन ने लिखी थी। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, निम्न में से कौन सा उपन्यास अक्षत गुप्ता द्वारा लिखित उपन्यास की श्रृंखला में पहला है? तो इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। तो कौन सा रहेगा आपका? The hidden Hindu हो जाएगा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इसको भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिलेक्शन डे शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, सिलेक्शन डे पुस्तक के लेखक कौन है? तो हो जाएगा आपका राइट आंसर होगा आपका कौन हो जाएगा? तो अरविंद अडिगा हो जाएगा। ये क्या है? इसके लेखक हैं सिलेक्शन डे शीर्षक के।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ए हैंडफुल ऑफ नट्स नामक शीर्षक वाली पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो कौन हो जाएंगे? रस्किन बॉन्ड हो जाएंगे। राइट आंसर होगा सर आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, option number C right answer हो जाएगा। ठीक है, ग्यारह सौ उनहत्तरवां क्वेश्चन है, जस्ट आपके सामने आ चुका है। Modi government new surgeon of commune communalism पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो कौन है? तो हो जाएगा सीताराम येचुरी। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ग्यारह सौ सत्तरवा, निम्नलिखित में से कौन सी बराक ओबामा की आत्मकथा है? बराक ओबामा की क्या है? आत्मकथा है। तो आपके जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा dreams from my father, a story of race of inheritance. Right answer होगा आपका ऑप्शन नंबर वी। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। पुस्तक आती आती है हर पेपर में और रिपीट पुस्तक ही ज्यादातर पूछता है पेपर के अंदर। ग्यारह सौ इकहत्तरवा क्वेश्चन है आपका सर, गॉन गर्ल्स पुस्तक के लेखक कौन हैं? आपका डेमन गलगुट, गिलियन फ्लिन, यान माल्टेल और अन्ना वंश। तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा गिलियन फ्लिन हो जाएगा। तो option number B right answer होगा। ठीक है, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका total recall my unbelievably true life story किसकी आत्मकथा है? क्रिस गेल की, एडी हुआ आपकी हो ओंग की, आई के गुजराल की, अर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर की। तो क्या हो जाएगा? अर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर की पुस्तक हो जाएगी, आत्मकथा, सॉरी आत्मकथा हो जाएगी। ठीक है, the diary of a young girls किसकी आत्मकथा है? तो किसकी आत्मकथा हो जाएगी आपकी? एनी फ्रैंक की ये पुस्तक है, आपकी आत्मकथा है the diary of a young girls हो जाएगी। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ग्यारह सौ चौहत्तर में अन्ना करेनिना के लेखक कौन है? ठीक है, तो लेखक इनके हैं आपका लियो टॉलस्टॉय। तो ऑप्शन नंबर सी आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, लियो टॉलस्टॉय। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर राइट आंसर होगा डी। ओके, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपके सामने जस्ट ग्यारह सौ पिचहत्तरवा।
The kiss of life निम्न में से किसकी आत्मकथा है? Option number A Sanjay Suri, option number B John Abraham, option number C Dino Morea, option number D हो जाएगा इमरान हाशमी। तो किसकी आत्मकथा है? तो option number D Emraan Hashmi की ये कथा है, the kiss of life. ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है किसकी हो सकती है। ठीक है, इसमें अगला क्वेश्चन है ग्यारह सौ छिहत्तरवा the great Indian novel Nobel पुरस्कार आपकी पुस्तक प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ किसके द्वारा लिखी थी? वरुण गांधी के द्वारा, डेरेक ओब्रायन के द्वारा, एम के एंटनी के द्वारा, शशि थरूर के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, शशि थरूर के द्वारा लिखी गई थी। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका करज एंड कन्विकेशन आपका एन ऑटोबायोग्राफी। ठीक है, निम्न में से किस व्यक्ति की आत्मकथा है? तो वह व्यक्ति है वी के सिंह। ठीक है, वी के सिंह की ये क्या है? आत्मकथा है। तो इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके जस्ट सामने ग्यारह सौ अठहत्तरवां, निम्न में से कौन सा उपन्यास भारतीय संसद सदस्य फूलन देवी पर आधारित है और जिसके लेखक रॉय मॉक्स हैम हैं? कौन है? रॉय मॉक्स हैम हैं। ठीक है, कौन सा उपन्यास है? आपका हो जाएगा outlaw Indian India's wettest queen and me, ये है आपका नहीं है। ठीक है, दूसरा लीलावती जो डॉटर्स है, ये बिल्कुल है। ठीक है, स्पाई प्रिसेस नहीं है। The woman who knew infinity ये भी नहीं है। तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा लीलावती डॉक्टर्स भी नहीं है। ठीक है, ये भी नहीं है। तो क्या होगा आपका? Outlaw India's wedded queen and me होगा। ठीक है, ये सही होगा, इसको आप सही कर लो। ठीक है, यही राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो कौन है आपके? किरण देवी, जसवंत सिंह, अरुण आपकी सोरी, एम जे अकबर। तो आपके फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक हो जाएंगे किरण बेदी। तो option number A right answer हो जाएगा। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। ओके।
ग्यारह सौ अस्सी में क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास ई एम फोस्टर द्वारा लिखा गया था? इन विजिबल मैन आपका डॉन क्विक जोट हो जाएगा, a passage to India, wheel wheel word क्या हो जाएगा? इस किसके द्वारा लिखा गया है? व्हील वर्ड के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। Option number D right answer हो जाएगा। ठीक है, थोड़े अटपटे नाम है पर आपको याद रखने ही रखने हैं। खुल्लम खुल्ला निम्नलिखित में से व्यक्तियों में से किसकी आत्मकथा है? शशि कपूर, अमिताभ बच्चन, ऋषि कपूर, शत्रुघ्न सिन्हा। ठीक है, तो किसकी आत्मकथा है? खुल्लम खुल्ला, तो आपकी हो जाएगी ऋषि कपूर की। जी क्या है? खुल्लम खुल्ला आत्मकथा है। ग्यारह सौ इक्यासी का ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी। ठीक है, राइट आंसर होगा option number C. Next question है आपका, एस अगेंस्ट ओड्स निम्न में से किस व्यक्ति की आत्मकथा है? विजय अमृत राजी की, सानिया मिर्जा की, लिएंडर पेस की, महेश भूपति की। तो किसकी आत्मकथा है? एस अगेंस्ट ओड्स, तो हो जाएगी आपकी सानिया मिर्जा की। ये क्या है? आत्मकथा है। तो इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। तो option number B right answer होगा। ओके, ग्यारह सौ तिरासीवा क्वेश्चन है आपके सामने, एन अनसुइटेबल बॉय किसकी आत्मकथा है? तो आप बोलेंगे सर करण जौहर की आत्मकथा है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इसमें अगला क्वेश्चन है, cracking the code my journey to Bollywood किसकी आत्मकथा है? राजकुमार राव की, अमित साधो की, सुशांत सिंह राजपूत की, आयुष्मान खुराना की। तो आपकी cracking the code my journey to Bollywood किसकी आत्मकथा हो जाएगी? तो आपकी हो जाएगी आपकी आयुष्मान खुराना की हो जाएगी। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। ग्यारह सौ पिचासीवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने स्त्री पुरुष तुलना पुस्तक प्रकाशित की? स्त्री और पुरुष की जो तुलना है वो पुस्तक के अंदर लिखी है, तो किसके द्वारा लिखी है? अनीता देसा, ताराबाई शिंदे, शशि देश पांडे, पंडित रमाबाई जी।
तो किसके द्वारा लिखी है? ताराबाई शिंदे के द्वारा स्त्री पुरुष की तुलना की जो पुस्तक है, जो प्रकाशित की गई है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है? ग्यारह सौ छियासी में क्वेश्चन है सर आपका स्लम डॉग मिलियनेयर पुस्तक के लेखक कौन है? एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है, विकास स्वरूप, किरण देसाई, आर के नारायण। तो कौन है विकास स्वरूप इसके पुस्तक के क्या है? लेखक हैं इस्लाम डॉन मिलियर मिलियनेयर पुस्तक के क्या है? लेखक हैं। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है सर आपका ग्यारह सौ सतासी में। निम्न में से कौन अभिनय दर्पण के लेखक हैं? अमर सिंह, सुश्रुत यास्क, नंदकेश्वर। तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका हो जाएगा नंदकेश्वर। ग्यारह सौ सतासी का option number D right answer होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपन्यास प्रसिद्ध भारतीय उपन्यास अमृता प्रीतम द्वारा लिखा गया था? तो कौन सा लिखा गया था? रसीदी टिकट लिखा गया था। तो option number C right answer होगा। ठीक है, इसमें अगला क्वेश्चन है सर आपका, डिफेंडिंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? अटल बिहारी वाजपेयी, प्रणब मुखर्जी, जसवंत सिंह, सीताराम येचुरी। तो कौन हो जाएगा? जसवंत सिंह हो जाएगा। ग्यारह सौ नवासी का option number C right answer होगा। ठीक है, इसमें अगला क्वेश्चन है ग्यारह सौ नब्बेवा पुस्तक the immortals of Meluha किसके द्वारा लिखी गई थी? तो आपको बताना है अमीश त्रिपाठी के द्वारा, सलमान रुश्दी के द्वारा, रस्किन बॉन्ड के द्वारा, अरविंद अडिगा के द्वारा। तो किसके द्वारा लिखी गई थी पुस्तक? अमीश त्रिपाठी के द्वारा लिखी गई थी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन सी पुस्तक भारतीय लेखक आर के नारायण द्वारा लिखी गई थी? White tiger, things like a mock, the shadow lines, Malgudi days. तो आपकी भारतीय लेखक आर के नारायण द्वारा जो लिखी गई थी मालगुडी डेज को लिखा गया था। तो option number D right answer होगा। ठीक है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। निम्न में से किस भारतीय खिलाड़ी ने प्लेइंग टू विन नामक आत्मकथा लिखी है? सानिया मिर्जा, पीवी सिंधु, साइना नेहवाल, कर्णम मल्लेश्वरी। तो किसने लिखी है? कौन सी प्लेइंग टू विन नामक पुस्तक जो लिखी है आप लोग कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, तो किसने लिखी है? साइना नेहवाल के द्वारा लिखी गई है। तो option number C right answer होगा। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। ठीक है, ग्यारह सौ तिरानवे क्वेश्चन है आपका, विवादास्पद उपन्यास लज्जा के लेखिका कौन है? अरुंधति रॉय, तस्लीमा नसरीन, शोभा डे, किरण देवी। तो कौन है? तस्लीमा नसरीन हो जाएगा। तो option number B right answer होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से मराठी लेखकों में से कौन आत्मकथा मंजा जालमची चित्रकथा के लेखक हैं? तो कौन है आपके? शांताबाई कृष्णाजी कामले हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर होगा। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, ठीक है। ग्यारहवा पिचानवे क्वेश्चन है, ग्यारह सौ पिचानवेवा क्वेश्चन है सर, निम्न में से कौन सा संस्करण हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध क्लासिक भारतीय अभिनेता देव आनंद द्वारा लिखा गया था? तो किसके द्वारा लिखा गया था सर? रोमांसिक विथ लाइफ के द्वारा लिखा गया था। तो option number A right answer होगा, ठीक है। ग्यारह सौ छियानवेवा क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रसिद्ध हस्तियों में से किसकी आत्मकथा द रोड अहेड है? Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, आपकी क्रिस्टियानो रोनाल्डो। तो किसके द्वारा लिखी गई है? बिल गेट्स के द्वारा लिखी गई है आत्मकथा। तो ऑप्शन नंबर आपका we right answer होगा। ग्यारह सौ सतानवे क्वेश्चन है आपका, भारत के निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से किसकी आत्मकथा Y M I N atheist है? तो किसकी है आपकी? रास बिहारी बोस की नहीं है, भगत सिंह की है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आपको बताना है अरविंद घोष, अरविंद घोष की पुस्तक का नाम क्या है? अरविंद घोष ग्यारह सौ सतानवे का बताना है, ठीक है, ओके। तो आप बोलेंगे sir the life divine Aurobindo Ghosh द्वारा लिखित पुस्तक है, the life divine, the life life divine पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? आपके अरविंद घोष के द्वारा लिखी गई है। ग्यारह सौ अठानवे क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सेट द बॉय फ्री के लेखक हैं? David Niven, Johnny Marr, Paul Kalanithi, Will Brodie. तो कौन हो जाएगा आपका? जॉनी मार्ग हो जाएगा। राइट आंसर होगा सर आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसमें अगला क्वेश्चन है आपका, भारत के ओलंपिक पदक विजेता श्री अभिनव बिंद्रा द्वारा लिखित आत्मकथा का नाम क्या है? तो आप बोलेंगे सर उसकी आत्मकथा का नाम है a shot at history, a shot at history. तो ऑप्शन नंबर आपका वी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है आपका बारह सौ निम्न में से कौन फास्टिंग फीस्टिंग पुस्तक के लेखक हैं? प्रीति सेनाय, अनुजा चौहान, नमिता गोखले, ठीक है, नमिता गोखले, अनीता देसाई। तो कौन हो जाएगा आपकी फास्टिंग फीस्टिंग पुस्तक के लेखक हो जाएँगे आपके अनीता देसाई। आज तक हमने 1200 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। ठीक है, आने वाली क्लास में 8 से 10 क्लास के अंदर हम 2000 क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि एग्जाम पास में थोड़ा हम पर डे का जो हमारा टारगेट रहता है 100 क्वेश्चन कराने का रहता है। ठीक है, इसमें अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है।